हेलो दोस्तों, placental barrier. Placental barrier placenta की एक स्ट्रक्चर होती है जो मदर के ब्लड और फिटस के ब्लड में के बीच में फिल्टर का काम करती है या अवरोध का काम करती है या फिर एक Barrier की तरह काम करती है। तो आप इस डायग्राम में देखिए, यूट्रस, यूट्रस से अटैच एक मस्कुलर स्ट्रक्चर जो न्यूट्रिएंट सप्लाई प्रोवाइड करा रही है थ्रू अम्बिलिकल को कॉर्ड टू फिटस। तो इसी स्ट्रक्चर, रेड कलर की स्ट्रक्चर के बीच में या placenta के बीच में कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर होती है, इसको एक डायग्राम की हेल्प से समझते हैं। तो ये डायग्राम देखिए थोड़ा, तो डायग्राम देखने में थोड़ा सा मुश्किल लग रहा होगा लेकिन इसको ईजी करके पढ़ते हैं। इसको डिवाइड करते हैं। सबसे पहले आउटर लेयर जो भी दिखाई दे रही है ना आपको, ये सराउंडिंग में लेयर दिखाई दे रही है, इनको पढ़ते हैं। इसको ना, इसको छोड़ के इसको देखिए ऊपर। तो ये बनाई है मदर की लेयर बना रखी है। सबसे ऊपर वाली लेयर जो रेड कलर में बनी है ये है मायोमेट्रियम लेयर। मिडिल लेयर होती है थिकेस्ट लेयर, और उसके सबसे अंदर वाली लेयर होती है डेसिडुआ या फिर एंडोमेट्रियम। प्रेगनेंसी के टाइम पे एंडोमेट्रियम को हम डेसिडुआ लेयर भी बोलते हैं। तो यहीं से कुछ आर्टरी या वेन्स यहाँ पे निकल के आ रही हैं। तो रेड कलर की जो भी स्पायरल आर्टरी होती हैं वो ब्लड को ड्रेन करती हैं, मदर के यूट्रस से लेके आती हैं इस पार्ट में। और ये जो ब्लू कलर में स्पायरल वेन बना रखी हैं ये इस जगह से ब्लड को वापस लेके जाती हैं यूट्रस की तरफ को। तो ये था मदर का पार्ट। अब इसको देखिए, ये जो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर दो दिखाई दे रही है आपको ये, तो ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर ये क्या है, विलाई या फिर इस टाइम विलाई बोलते हैं इनको, टर्सरी विलाई बोलते हैं या मैच्योर विलाई भी बोलते हैं placenta की, या placenta की फंक्शनल यूनिट भी इन्हीं को बोलते हैं। तो जो ये विलाई दिखाई दे रही हैं, तो इन विलाई के बीच का स्पेस जो भी होता है इसको बोलते हैं इंटरविलस स्पेस। अब इंटरविलस स्पेस के बाद में जब हम स्ट्रक्चर देख रहे हैं तो ये विलाई की सबसे आउटर मोस्ट लेयर आपको दिखाई दे रही होगी ब्लैक कलर में जो बनाई है, इसको बोलते हैं syncytiotrophoblast. और syncytiotrophoblast के अंदर वाली लेयर है Cytotrophoblast. Cytotrophoblast के अंदर दिखाई दे रहा होगा आपको ये अम्बिलिकल वेसल्स। तो ये अम्बिलिकल वेसल्स की स्ट्रक्चर भी अगर आप देखो तो आउटर मोस्ट स्ट्रक्चर है Stromal layer, कनेक्टिव टिश्यू की बनी होती है और उसके अंदर की लेयर होगी Endothelial layer. तो इस पूरी स्ट्रक्चर की मेम्ब्रेन जो ये आपको दिखाई दे रही है एंडोथीलियल से और syncytiotrophoblast की लेयर के बीच में आपको चार मेम्ब्रेन दिखाई दे रही होगी। वापस से रिपीट करते हैं, syncytiotrophoblast, cytotrophoblast, stromal layer या कनेक्टिव टिश्यू Stromal layer और लास्ट लेयर है Endothelial layer. तो ये चार टोटल थिकनेस है, चार मेम्ब्रेन है जो फिल्टर करने का काम करती हैं। इस मदर के ब्लड से इस फीटस के ब्लड के बीच में एक फिल्टर की तरह काम करती है, इसी को बोलते हैं Placental Barrier membrane. तो इसकी थिकनेस कितनी होती है, इसको इस डायग्राम की हेल्प से अगर आप समझो तो ये मदर का ब्लड है और ये फिटस का ब्लड है। इसके बीच बीच में जो स्ट्रक्चर है वो कौन कौन सी है, सबसे आउटर मोस्ट स्ट्रक्चर कौन सी होगी मदर के ब्लड के सा, के साथ में जो कॉन्टैक्ट करती है वो है syncytiotrophoblast. उसके अंदर वाली लेयर कौन सी है, Cytotrophoblast. Cytotrophoblast के अंदर वाली लेयर कौन सी है, ये आपको दिखाई दे रही होगी कनेक्टिव टिश्यू, टिश्यू की Stromal layer, और उसके अंदर कौन सी लेयर दिखाई दे रही है, Endothelial layer, और उसके अंदर है, fetal blood.
तो मदर के ब्लड से फीटस के ब्लड में के बीच में कुछ ये मेम्ब्रेन दिखाई देती हैं, इसी को बोलते हैं Placental Barrier. और इसकी टोटल थिकनेस कितनी होती है, 0.025 mm। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार पूछा जाता है एग्जाम में। Placental Barrier की थिकनेस कितनी होगी, 0.2025 mm, ये टोटल थिकनेस होती है। अब बात करते हैं Placental Barrier के Function की, कि इसका Function क्या होता है। सिंपल Function है कि मदर के ब्लड से जो भी फीटस के ब्लड में जो भी सप्लाई होने वाली है उसके बीच में फिल्टर की तरह काम करना, या भी टॉक्सिक सब्सटेंस कोई भी आने वाले हैं उससे प्रिवेंट करना। मोलिकुलर हिपेरिन का आपने नाम सुना होगा, उनको फिल्टर करना काम करती है, वो कभी ट्रांसफ़र नहीं होती है। या लेकिन हाँ, आप इस चीज़ का ध्यान में रखिए कि most of bacteria, most of virus इस प्रिवेंट कर सकती है Placental Barrier, लेकिन स्टोर्च सिंड्रोम, स्टोर्च मतलब सिफिलिस, टॉक्सोप्लाज्मोसिस, रूबेला, साइटोमेगालोवायरस और हर्पस, ये कुछ इस टाइप के वायरसेस होते हैं जो Placental Barrier को क्रॉस कर सकते हैं और क्रॉस करने के बाद में एनोमलीज कॉज कर सकते हैं फिटस के सर में। एक एंटीबॉडी की बात करते हैं, एंटीबॉडी IgG एक एंटीबॉडी है जो कॉमन से ट्रांसफ़र हो सकती है, मदर के ब्लड से फीटस के ब्लड में या फीटस की बॉडी में ट्रांसफ़र हो सकती है, इस Placental Barrier को इजीली क्रॉस करके जा सकती है। तो ये पढ़ा हमने आज का टॉपिक। आई होप ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। Thank you so much.